सबसे पहले कल के आनालिसिस का रिव्यू करते हैं आज एक्सपाइरी का दिन था मुंटली एक्सपाइरी का दिन तो जो हमने कल प्लान बनाय था कल का वीडियो अगर आपको देखना है तो उपर या बटन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी तो कल के प्लान के अकॉर्डिंग हमारा जो ब्रेक आउट लेवल बना रहा था और फरस्ट और सेकेंड टार्गेट बना रहा था उसके भी ऊपर काफी निफ्टी इंडेक्स ओपन हुआ और अपसाइट टू साइडवेस पैटर्न में पूरा दिन यह ट्रेड कर रहा था तो क दोजी जैसा चैंडल स्टिक पैटर्न यहां पर क्रियेट हुआ है उपर में इसने टेल छोड़ दिया है तो यहां पर एक रेंज क्रेड हो सकता है तो अब जहां से इसने फेल किया है यहां पर उपर का टॉप लगाए 15,176 आज इसने टॉप लगा है लेकिन सस्तिन नहीं ह और तब यह हमारा first target होगा around 15,194 यह हमारा first target होगा और second target होगा around 15,212 यह हमारा second target होगा और आज gap जो create हुआ है तो इसका अगर lower band यह अगर break कर देता है कल तो हो सकता यह gap fill हो जाए तो यानि 15,063 को break कर देता है निफ्टी इंडेक्स comfortably आप देख सकते कुछ दिनों पहले early chart में कैसे इस level को इसने size support यहाँ पर test किया था कुछ देर तो 15,063 break होता है towards out की तरब तो यह intraday के लिए हम यहाँ पर short position बना सकते और तभी हमारा first target होगा 15,042 यह हमारा first target होगा और second target होगा around 15,024 यह हमारा second target होगा तो यह nifty के level से गल के लिए है यानि 26th February के लिए चल जब बैंक nifty में बैंक nifty में भी देखे तो आज जो first candle बना था जिसने upside move हमें देखने को मिला यह उसके बाद पूरी तरह से यहाँ पर downside move हमें देखने को मिला प्रीमियम कट हो रहे थे आज तो monthly expiry का दिन था तो इस बज़े से हमें यहाँ पर profit booking भी आती हुई दिखाई थी तो अभी कल आप भी देख सकते इस level के आसपास around यह जो highest closing level है आज का highest closing level यानि 37,027 इसके ऊपर अगर sustain करता है बैंक इफ्टी इंडेक्स कल तो ही इंटारे के लिए आम यहाँ पर buy position बना सकते हो और तभी हमारा first target होगा around 37,113 यह हमारा first target होगा और second target होगा around 37,185 यह हमारा second target होगा और अगर towards south की तरफ आता है तो कल का जो हमारा यह breakdown level था वो same हमारा कल के लिए भी breakdown level होगा यानि 36,390 यह हमारा breakdown level होगा इसके नीचे अगर आता है तो ही इंटारे के लिए हमें short position बना सकते हैं तभी हमारा first target होगा 36,300 यानि 20 EMA का support यहाँ पर test कर सकते हैं इसके नीचे चला जाता है तो हमारा second target around बनेगा 36,232 का second target हमारा बनेगा तो यह bank nifty और nifty के intraday levels कल के लिए वीडियो अगर अच्छा लगाओ तो like जरूर कर देना share comment भी कर देना so thank you very much and happy trading ले गीछ